Hello friends, welcome back to tulip tips for you. दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ इस सुकुलेंट वेराइटी वाले प्लांट से, जो कि मैंने कटिंग से लगाया है और इसका नाम है euphorbia milii. पूरा साल फ्लावरिंग करता है ये प्लांट। ज़्यादा धूप से इसके थोड़े फ्लावर्स का कलर फेड हो सकता है। अच्छे मौसम यानी कि अनुकूल मौसम हो इनका तो इनके फूलों का कलर बहुत डार्क हो जाता है। कम पानी की चाहत रखता है ये प्लांट और ज़्यादा धूप इसको पसंद है। ये देखिए, ये दो कटिंग मैंने अक्टूबर में लगाई थी। लगभग 20 से 25 दिन में इनमें रूट्स निकल जाती हैं। तो दोस्तों, रूट्स का अपने को पता कैसे चलेगा? क्योंकि इनमें नई ग्रोथ स्टार्ट होने लग जाती है। देखिए, मेरे प्लांट में भी काफ़ी सारी नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और अब तो इसमें फ्लावरिंग भी होने लग गई है। लगभग चार इंच से सात आठ इंच तक की कटिंग इसमें आराम से लग जाती है। देखिए, दोनों कटिंग मैंने एक पॉली बैग में लगाई है। मेरे पास ये थैलियाँ पड़ी थी, इन्हीं में मैंने लगा ली और इनमें से देखिए पूरा अच्छे से प्लांट बन गया है। कटिंग को हम छाया वाली जगह पे दो दिन रख के ड्राई करेंगे, उसके बाद में ही आपको कटिंग लगानी है। कहीं भी आपको ये प्लांट दिखे तो उसकी कटिंग आप ले आएँ और उसको दो दिन तक उसको ड्राई करें ताकि इसमें से जो सेप निकलता है, एक लिक्विड सा निकलता है, दूध सा, वो बिल्कुल सूख जाए, तब ये कटिंग आपकी बहुत अच्छे से चलेगी। ये देखिए, आज मैं इन कटिंग्स ये जो मेरी लग गई हैं, इनको मैं रिपोर्ट करने वाली हूँ और साथ ही दिखाऊँगी कि इनमें रूटिंग कितनी अच्छी हुई है। चलो एक के अपन रूट्स देखते हैं कि इतना बड़ा अपना जो प्लांट हुआ है उसकी रूट अच्छे से निकल गई है। इनकी जो कटिंग आपको लगानी है वो लगानी है 50 परसेंट सोइल और 50 परसेंट सैंड, ताकि आप इजीली इसको आराम से रिपोर्ट कर सकें और इनका जो ड्रेनेज है वो भी काफ़ी अच्छा रहे। दोस्तों, इसका ड्रेनेज पावरफुल होना ज़रूरी है। ये देखिए कितनी अच्छी रूट्स निकली हैं। दो महीने में मेरा पूरा प्लांट तैयार हो गया है। ऐसे ही मैं कहीं से ये दो ब्रांचेज कट करके ले आई थी और इनको ड्राई करके मैंने लगा दिया था 50 परसेंट सोइल और 50 परसेंट सैंड में, और बहुत अच्छे से मेरे ये प्लांट्स तैयार हो गए हैं और इनमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। ये देखिए, मैं दूसरे प्लांट को भी रिपोर्ट करूँगी और रिपोर्ट करने का आपको तरीका भी बताऊँगी कि आपको कटिंग लगानी है ओनली सोइल और सैंड में, और जब आप इसको रिपोर्ट करेंगे तब आपको किस तरीके का मिक्सचर लेना है। आपको पहले कटिंग लगाने से पहले मैं बता दूँ कि लगभग दो इंच आपको मिट्टी में दबानी होती है कटिंग, और तीन चार दिन तक आप इसको लगभग एक घंटे जहाँ धूप आती है वहाँ रखिए कटिंग को, और उसके बाद अगले पाँच से सात दिन तक आप इसको तीन से चार घंटे वाली धूप में रखिए और उसके बाद में आप इसको फुल सनलाइट में रखिए। देखिए, इसमें नीचे से बहुत सारी नई ग्रोथ निकलने लग गई है।
ये देखिए, न्यू ग्रोथ आपको दिखाई दे रही होगी और मेरा प्लांट बहुत अच्छे से तैयार हो गया है तो मैं इसकी रूट से ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करूँगी, यूँ ही इस प्लांट को लगा दूँगी। देखिए, नीचे से ब्रांचेज निकलने लग गई है और काफ़ी सारे इस पर फ्लावर्स भी आ गए हैं। ये देखिए छोटी छोटी जो ब्रांचेज निकली है, बिल्कुल न्यू ब्रांचेज निकली हैं। आप कितनी छोटी से छोटी कटिंग इसकी लगा दें, ईजिली लग जाएगी। ध्यान ये रखना है आपको कि उसमें पानी का ठहराव ना हो, कीचड़ ना हो, बिल्कुल सूखी सूखी सी मिट्टी हो। ये मैंने अभी गमला तैयार किया है और इसमें मैं जो मिक्सचर लेने वाली हूँ, ये आपके लिए काम की बात है। इसमें मैंने ली है सोइल प्लस सैंड, यानी कि जो बालू मिट्टी आती है, जो बजरी आती है, वो ली है और साथ में लिया है काउडंग कंपोस्ट। काउडंग जो आपके घर में आप लाते हो वो बिल्कुल डिकम्पोज्ड होना चाहिए, आपको ध्यान ये देना है। और इन तीनों को इक्वल मात्रा में मैंने मिलाया है। साथ में इनमें मैंने छोटे छोटे कंकड़ पत्थर भी डाले हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल अच्छा सा आपको सोइल मीडिया बनाना है ताकि इसमें पानी का ठहराव बिल्कुल भी ना हो। दोस्तों ये जो प्लांट है ये बहुत ज़्यादा पानी पसंद नहीं करता है, सुकुलेंट वेराइटी का है जैसा कि मैंने आपको बताया, इसलिए आपको इसको सॉइल मीडिया बहुत अच्छा सा लेना है। एक बार में ही आप सोइल, सैंड और काउडंग कंपोस्ट तीनों को इक्वल मात्रा में मिला करके ले लें और इसका सोइल मीडिया बनाएं। आपको ध्यान रखना है इसमें पानी का ठहराव ना हो, इसके लिए आपको इसमें ड्रेनेज होल भी बनाना है। मेरा भी ये जो गमला है इसमें बहुत अच्छे से ड्रेनेज होल बना हुआ है, वो मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। ये देखिए मैंने मिट्टी इसमें डाल दी है और ये देखिए कितना बड़ा मैंने ड्रेनेज होल बनाया है ताकि पानी इसका बिल्कुल भी नहीं ठहरे। आपको इस बात का स्पेशल ध्यान रखना है। तो इस तरीके से आप भी ये euphorbia milii का सुंदर सा प्लांट अपने घर में लगा सकते हैं। कहीं भी आपको ये प्लांट दिखे तो उसके आप ब्रांच कट करके ले आएँ, लगभग चार इंच से सात आठ इंच की आराम से लग जाती है। इसको भी मैं दूसरे पोर्ट में रिपोर्ट करने वाली हूँ। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? अच्छा लगता है तो इसको लाइक करें, कमेंट।